एक बार की बात है, एक जंगल में एक हाथी अपने परिवार के साथ जंगल में घूम रहा होता है। तभी वहां पर उसे शेर दिखता है और वो डर जाता है और शेर से कहता है कि मुझे जाने दो, पर शेर उसे नहीं जाने देता और खा लेता है और हाथी की आत्मा भटकने लगती है। Comment for part two. शेर हाथी को खा लेता है, उसके बाद हाथी की आत्मा भटकने लगती है और वह शेर को खोजने लगता है। पर हाथी को जब शेर नहीं मिलता है तो वह मासूम जानवरों को परेशान करने लगता है और हाथी राक्षस बन जाता है और जंगल के सभी जानवर उससे डरने लगते हैं और वह जंगल के सारे शेरों को भी मारने लगता है और जंगल में अब बहुत कम शेर ही बचते हैं। एक जंगल में एक tiger था जो घायल होने का नाटक करता था और मदद के लिए चिल्लाता रहता था और जब भी कोई जानवर उसके पास जाता था तो वो उसको खा जाता था। एक दिन ये सब एक हाथी देख लेता है और वो ये सब जंगल के जानवरों को बता देता है और उस दिन के बाद उसके पास कोई भी मदद के लिए नहीं जाता। इसलिए tiger गुस्सा हो जाता है और वो हाथी से बदला लेने का निश्चय करता है। हाथी जंगल के जानवरों को शेर के बारे में बता देता है। उसके बाद शेर हाथी से बदला लेने के लिए हाथी को ढूंढने लगता है और जब शेर को हाथी मिलता है तो वह उस पर सीधा हमला कर देता है, पर हाथी उसके हमले से बच जाता है और शेर को अपने पैरों के नीचे पिचका देता है और शेर की आत्मा बन जाती है और भटकने लगती है। इस एक जंगल में कोई भी राजा नहीं था। तभी एक दिन वहां एक बाघ आता है और वो जंगल के जानवरों से कहता है कि मैं आज से इस जंगल का राजा हूं। अगर तुम मेरी बात नहीं सुनोगे तो मैं तुम्हें और तुम्हारे बच्चों को खा जाऊंगा। ये सुनकर जंगल के जानवर डर जाते हैं और वो उसको जंगल का राजा मान लेते हैं। और बाघ जानवरों से ही शिकार करवाता था और खुद आराम से बैठकर खाता था। इसकी वजह से जंगल के जानवर बहुत परेशान हो जाते हैं और वो एक दिन फैसला करते हैं कि वो बाघ को जंगल से दूर भगा देंगे। सब्सक्राइब।